हेलो दोस्तों, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त पाणिनि हुसैन। दोस्तों, कल रात मैंने एक सपना देखा। मैंने देखा कि बड़े-बड़े देश के नेता, बाबा जी और राष्ट्रवादी पत्रकार देश की समस्याओं पर गंभीर मंत्रणा कर रहे थे। एक बड़े नेताजी ने मुझसे कहा, पाणिनि, तुम तो बिहार में ही तुम्हारा जन्म हुआ है और देश की समस्याओं पर तुम वीडियो भी बनाते रहते हो। ये डॉक्टर वशिष्ठ नारायण सिंह कौन है जिनके पिछले दिनों मृत्यु हुई है? लोग कह रहे हैं कि वशिष्ठ नारायण सिंह देश की धरोहर थे, जिसे हम सरकार चलाने वाले अपनी धरोहर को बचा नहीं पाए। मैंने बताया, नेताजी, डॉक्टर वशिष्ठ नारायण सिंह महान भारतीय राजनीतिक गणितज्ञ थे। अल्बर्ट आइंस्टीन के सिद्धांत को चुनौती देने वाले डॉक्टर वशिष्ठ नारायण की योग्यता का डंका देश और विदेश में बजा। उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिका के कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय से गणित में उन्होंने पीएचडी की। फिर वॉशिंगटन विश्वविद्यालय में वो एसोसिएट प्रोफेसर हो गए। उन्होंने नासा में भी काम किया, लेकिन उनका दिल अमेरिका में नहीं लगा। वो भारत की सेवा करना चाहते थे, इसलिए वे भारत आ गए और लक-, कानपुर आईआईटी में वो प्रोफेसर हो गए। फिर भारतीय सांख्यिकी विभाग में कोलकाता में वो फिर काम करने लगे। लेकिन इन तमाम उपलब्धियों के बावजूद तबीयत खराब होने के कारण डॉक्टर वशिष्ठ नारायण सिंह जी का अधिकतर जीवन गुमनामी में बीता। मेरी बात बीच में ही काटते हुए बाबा जी बोले, नेताजी, जो लोग वशिष्ठ नारायण सिंह को देश की धरोहर बता रहे हैं, वो बौद्धिक आतंकवादी हैं नेताजी, बौद्धिक आतंकवादी। अब राष्ट्रीय पत्रकार कहाँ चुप रहने वाले थे। उन्होंने एक पत्रकार महोदय बोले, डॉक्टर वशिष्ठ नारायण देश की धरो को, डॉक्टर वशिष्ठ नारायण को देश की धरोहर बताने वाले कब नेताजी, मैं डीएनए जानता हूँ, वे लोग टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्य हैं। मुझे लगा कि नेताजी को बात समझ में आ गई। वो बोले, अरे भाई, मैं तो देश की धरोहर बचाने के लिए ही राजनीति में आया हूँ। अभी एक धरोहर को बचाया है, आगे काशी, बनारस और आगरा की धरोहर को बचाने के लिए भी प्रयासरत रहना पड़ेगा। अच्छा भाई, मुझे बहुत काम है। और नेताजी चले गए। दोस्तों, भारत की विडंबना है, हरगोविंद खुराना से लेके कल्पना चावला तक यहाँ जन्मे, लेकिन उपलब्धियां कमाते समय वे भारतीय नहीं थे, बल्कि अमेरिकन थे। अगर भारतीय बने रहते तो डॉक्टर वशिष्ठ नारायण सिंह की तरह ही पटना के पीएमसीएच में उनका मृत शरीर घंटों उपेक्षित पड़ा रहता। जय हिंद।